दो दिन पहले जो पाकिस्तान की इस्टोरिकल हार हुई है बंगला देश के सामने क्या उसका जिम्मेदार भारत है वेल गाइज मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ ये कहना में पाकिस्तानी क्रिकेट कॉमेंटेटर और PCB के चेयर्मेन रह चुके रमीज रजाका ये कह क्रिकेट का सिलसिला जो है वो पिछले साल एसिया कप में सुरू हुआ था जब भारत ने एसिया कप में पाकिस्तानी बॉलर्स की जम कर दुलाई की थी तब से ही पाकिस्तानी बॉलर्स का कॉन्फिडेंस हुए वो आसमान से सीधा जमिन पर उतर आया है पहले ये ODII न्यूजिलेंड की सी टीम ने इनको हराया और अब तो हदी हो गया अपने ही घर में बंगलादेश से इस हिस्टोरिकल हार का सामना करना पड़ा वैसे ये बात तो सही कह रहे हैं क्योंकि पिछले कुछ सालों में पाकिस्तान जो है वो भारत को टक कर देने लगा था लेकिन फाइनली बारतिय बलेवाजे ने उनको उनका सही अस्थान दिकाई दिया तो अब सही वो अभी तक साइकलोजिकली उबर नहीं पाएं तभी तो टेस्ट की इस्ट्री में पहली बार इने अपने ही घर में बंगलादेश से 10 विकेट से आर का सामना करना पड़ा लेकिन ना कामियाबी का अपनी खराब पर दर्सन का सारा का सारा बलेम इंडिया के उपर थोपना ये थोड़ा सौकिंग तो है आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट में अपनी राय जरूर रखिएगा